Good morning students. Myself DAMYANTI Bohra, your EVS teacher. Today we'll start this topic is going to school. Collect some bricks, lay them on the ground in a line as shown in the picture. Collect करो ईंटें, lay them on the ground in the line as shown in the picture. जैसे इस पिक्चर को देखो, इस पिक्चर के अंदर आपको ये सब कलेक्ट किए हुए दिखाई दे रहे हैं। इस पिक्चर को आराम से रेडी से देखो, आप ध्यान दे के देखो। इसके अंदर देखो आपको ये ब्रिक्स नीचे रखी हुई है और इस पे बच्चे खड़े हैं। Lay them on the ground in line as so so in the picture. और ग्राउंड में लाइन से इस ईंटों को रखो। ट्राई वॉकिंग ऑन देम, और इसके ऊपर चलने की कोशिश करो। What is easy, was it easy, क्या ये इजी है? Make a small bridge by tying four और five bamboo post together. Ask your teacher to help you. और एक स्मॉल ब्रिज बनाओ चार और पांच बम्बू का पोल के साथ। Ask your teacher to help you. Now walk on your bridge. और अपनी टीचर की हेल्प भी ले सकते हो, उससे पूछ सकते हो। Now walk on your bridge, और उसके ऊपर चल के देखो। वाई डिड यू फील, और आप कैसा महसूस करते हो। डिड यू फॉल डाउन, क्या आप उससे गिर सकते हो क्या। If you walk like this this a few times, आप उसके ऊपर थोड़े टाइम के लिए चलो। You will start finding it easy, और आपको बहुत ही आसान लगेगा। Do you think it would be easier to walk on this bridge barefoot और विथ शूज़ और स्लीपर्स, वाई? क्या आपने कभी सोचा है क्या अगर अपन ब्रिज के ऊपर चलेंगे आसानी से, पर उसके ऊपर चलते हैं अपन ब्रिज के ऊपर, तो आपने देखा है क्या बियर फुट का अर्थ होता है नंगे पाँव। बियर फुट, बियर फुट का अर्थ होता है नंगे पाँव। विथ अ शूज, क्या आप आसानी से उसके ऊपर नंगे पाँव या शूज़ पहन के या स्लीपर पहन के आप आसानी से चल सकते हो? और वाई, क्यों? The trolley. Every day we have to cross the river to get to school. प्रत्येक दिन अपन उनको स्कूल पहुंचने के लिए रिवर, रिवर को क्रॉस करना पड़ता है। The river is the wide and deep, wide and deep river नदी है वो बहुत ही चौड़ी और गहरी है। There is strong iron rope across the river, और नदी के, नदी को पार करने के लिए उनके दोनों तरफ एक बहुत ही रस्सी लगी हुई है। किसकी? लोहे की। आयरन का अर्थ होता है लोहा। On both side is tightly tight, और उनको बहुत ही टाइट कस के उसको बांधी हुई है। विथ स्ट्रॉन्ग ट्रीज और रॉक्स, उसको किसके साथ बांधी हुई है?
पेड़ के और रॉक्स चट्टानों से उसको अच्छी तरह से बहुत ही टाइट बांधी हुई है। There is a trolley box made of wood. वहाँ पे एक ट्रॉली है और वो बॉक्स बना हुआ है किसका? वुड, लकड़ी का। अटैच विथ the rope, और वो किसके साथ अटैच है? रोप, रस्सी के साथ। रोप का अर्थ होता है रस्सी। Four or five of us sit in the trolley, और उसके अंदर, उसके अंदर कितने जने बैठ सकते हैं? अपन के जैसे चार से पाँच जने उस ट्रॉली के अंदर बैठ सकते हैं। A pulley help the trolley to move across the rope, और वो पुली होता है उस ट्रॉली को अक्रॉस, मतलब उसको पुली उसको क्रॉस करता है। We reach the other side of the river in a short time, और अपन उससे बहुत ही थोड़े समय में उस नदी को पार करके एक साइड से दूसरी साइड में पहुंच जाते हैं। Let us do observe a picture first and second in the picture. इसमें आप इन दोनों पिक्चर को देखो, ये फर्स्ट है और ये सेकंड पिक्चर है। Children are pulling the bucket from the well. बच्चे हैं जो वो बकेट को किससे, वेल से खींच रहे हैं। Can you tell the difference in both the pictures? क्या आप इन दोनों पिक्चर में डिफरेंस बता सकते हो क्या? Which would be easier using the pulley और not using it lift things. इसमें से कौन सा आसान है और कौन सा नहीं है ये बताओ। इसमें से कौन सा आसान है? जैसे ये फर्स्ट, फर्स्ट है वो बिना इसके पुली के ये खींच रहा है, और ये है पुली के साथ में सेकंड वाला है पिक्चर, वो पुली के साथ में खींच रहा है। तो इसमें दोनों में से आसान कौन सा हुआ और कठिन कौन सा हुआ? जैसे इजी, फिर इसमें सेकंड पिक्चर आप देखो, सेकंड है वो आपको एकदम इजी लगेगा क्योंकि वो पुली के साथ खींच रहा है, और ये है जो रस्सी के साथ खींच रहा है। Look, look around you, where all do you see the use of pulleys, list them. अपने चारों तरफ देखिए, क्या आप सभी ने घिरनी का उपयोग करते हुए देखा है और उसकी लिस्ट बनाइए। आप अपने चारों तरफ देखिए, list, look around you, where all do you see the use of pulleys, list them. आप अपने चारों तरफ देखिए, चारों तरफ देखिए, क्या आपने सभी ने घिरनी का उपयोग करते हुए देखा है तो उसकी लिस्ट बनाइए। With the help of pulley, with the help of pulley try and lift various things as shown in the picture. जैसा कि चित्र में दिखाया गया है कि घिरनी की सहायता से विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को कैसे उठाया जाता है। We often need to go across some water bodies. See, we use bridges. These are made of cement, bricks and iron rods and rods. The bridge may also have steps. We often need to go across some water bodies. अपन को वाटर बॉडीज को पार करने के लिए इसकी ज़रूरत होती है। We So we use bridge. किसकी ज़रूरत होती है? ब्रिज की। The these are made of cement. और ब्रिज किससे बना होता है? सबसे पहले सीमेंट, फिर ब्रिक्स। ब्रिक्स ब्रिक्स किसको बोलते हैं आपको पता है? ईंटों को। और आयरन, लोहे की छड़ें। The bridge में आल्सो have step, और उसमें काफ़ी तरह के स्टेप भी बने होते हैं बहुत सारे। और फर्स्ट क्वेश्चन देखो आप, इसमें क्या लिखा हुआ है, how is the bridge different from a bamboo bridge. Bridge में और बम्बू ब्रिज में क्या डिफरेंट है, उसमें आपको दोनों को इसका अंतर बताना है। फिर सेकंड क्वेश्चन है, how many people do you think can cross the bridge at one time. कितने लोग हैं वो एक, एक समय में उस ब्रिज के ऊपर को क्रॉस कर सकते हैं, कितने लोग उसके ऊपर चल सकते हैं एक समय में। You have see how children use different kind of bridge to cross river and other un-, uneven areas to reach school. बच्चों को स्कूल तक पहुंचने के लिए, उस नदी को पार करने के लिए कितने तरह के ब्रिज पार करने का पड़ते हैं और कितने तरह की अपन को उससे किस कैसे कैसे रास्तों को पार करना पड़ता है। अनइवन का अर्थ होता है उबड़ खाबड़ एरिया, जैसे अपन के कोई रोड होती है वो समतल ना होके कहीं से ऊपर और कहीं से नीचे होती है, उसको बोलते हैं उबड़ खाबड़। और वो स्कूल को, स्कूल पहुंचने के लिए बहुत सारे एरिया को, उबड़ खाबड़ एरिया को क्रॉस करके फिर स्कूल पहुंचते हैं। If you had a chance, with which bridge would you like to use? Why? Do you have to cross any bridge on the way to your school? If yes, what is the bridge like? Draw its picture. Find out of, find out from your grandparents what kinds of bridge were there when they were young. Thank you.